सो गाइस, firewall से रिलेटेड मैंने तीन ट्यूटोरियल ऑलरेडी दे दिया है, आप देख सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तीनों पार्ट की डिटेल्स होगी और ये पूरी सीरीज मैंने स्टार्ट किया हुआ है। आज का जो टॉपिक है हमारा firewall के डेप्थ अंडरस्टैंडिंग को समझेंगे कि firewall के जोन एंड कुछ और भी चीज़ों को हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। Okay, like inside, outside, DMZ, ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है बिगनर के लिए कि ये एक्चुअली होता क्या है। ओके, यानी कि ये सिंपल हम लोग बोल सकते हैं कि these are the firewall zones और इन जोन्स को सबसे पहले समझना ज़रूरी है। कॉन्फ़िगरेशन में ये काफ़ी यूज़फुल होने वाला है पार्ट। तो अब यहाँ पे हम लोग जो जोन समझने वाले इस डायग्राम से समझेंगे। आप वीडियो को 720 पिक्सल पे एटलीस्ट देखेंगे क्योंकि पॉसिबल नहीं है इसको और ज़्यादा जूम करके सारी चीज़ें कर पाना। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं इंटरनेट की सर्विस है। इस डायग्राम से ही मैं कंप्लीट समझाऊंगा। इधर आप देख सकते हो हमारा एक inside का network है, this is the inside network, and यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा outside का network है ये वाला, एंड ये हमारा एक dmz है। ओके, तो मैं यहाँ पे इसको फर्स्ट रखता हूँ, इसको सेकंड पे रखता हूँ और इसको थर्ड पे रखता हूँ। ये तीन पॉइंट है हमारा। ओके, सो फर्स्ट पॉइंट हमने यहाँ पे inside network ले रखा है, मतलब कि जो भी हमारे inside की traffic है। ओके, एंड सेकेंड नंबर पे dmz है। dmz एक्चुअली होता है लाइक अगर आपका कोई पब्लिक सर्वर चल रहा है, कोई भी पब्लिक सर्वर आपके कंपनी में है जो यूज किया जा रहा है या पब्लिक network में इसको डिप्लॉय किया गया है, तो एक तरीके का उसके लिए हम लोग डी dmz इस्तेमाल करते हैं। डीमिलिटराइज्ड जोन होता है। एंड थर्ड पॉइंट यहाँ पे outside लिखा हुआ है। outside मतलब होता है कि जो भी हमारी outside की traffic है, inside traffic, outside traffic and DMZ की जो traffic है ये अलग होती है बिल्कुल। ये जैसे dmz से ही स्टार्ट करते हैं। आपकी कंपनी में एक वेब सर्वर चल रहा था, this is the web server, और एक वेबसाइट चल रही थी जिसको होस्ट कर रखा आपने, और इंटरनेट के माध्यम से डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन से जो यूजर्स हैं वो इस सर्विस को एक्सेस करना चाहते हैं। तो इंटरनेट पर आएंगे, आपके network राउटर से कनेक्ट है ऑलरेडी इंटरनेट, तो यहाँ पे सर्विस आएगी एंड आपके dmz पर ये लैंड कर जाएगा और इस यूजर को उसकी traffic मिल जाएगा। dmz का जो लेबल तैयार होता है, देखो जो भी firewall में हम लोग सिक्योरिटी जोन कॉन्फ़िगर करते हैं सब चीज़ें, तो inside outside हर चीज़ का एक लेवल होता है। तो मैं यहाँ पे अगर dmz पब्लिक लेवल पे लेकर चलूँ तो ये 50 पर रखा जाता है। 50 मतलब इसमें इन एंड आउट दोनों की traffic क्या होती है, इक्वल होती है, राइट। तो ये हम लोग यहाँ पे क्लियर आउट कर लेते हैं। ओके, सो inside का एक security level अलग होता है। inside का security level अगर हम 100 रख लेते हैं फॉर एग्जांपल, ओके, ये बाय डिफ़ॉल्ट यही सेट भी होता है, और outside का security level 0 कर देते हैं। ओके, तो ये एक तरीके का हायर लेवल हो जाता है। This is the higher level security zone and this is the lower level security zone. Okay, तो ये लेवल से डिफाइन होता है कि traffic फ्लो किधर होना है। ओके, यानी कि जो भी आपका लेवल है, inside outside लेवल है, ये डिफाइन करता है कि what will be traffic flow, traffic flow क्या होने वाला होगा या होने वाला है। सो डिफाइन traffic फ्लो मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया। अब traffic फ्लो क्या होता है, जैसे आपकी traffic बाहर से अंदर आनी चाहिए या आपकी traffic अंदर से बाहर जानी चाहिए। तो अगर सिक्योरिटी पर्पस से हम ये पूरा network कॉन्फ़िगर कर रहे हैं, firewall को यूज़ कर रहे हैं, तो डेफिनेटली हम लोग चाहेंगे कि inside की जो सिक्योरिटी है वो किधर होनी चाहिए, outside की तरफ जानी चाहिए। अब जैसे आपने एक घर बनाया, घर बनाने के बाद आपके घर में चार मेंबर हैं, तो इन चार मेंबर को आप अलाउ करते हो कि तुम बाहर जब चाहे तब जा सकते हो, बट बाहर का कोई भी पड़ोसी या कोई भी ऐसा नहीं है कि वो जब चाहे तब आपके घर में घुस जाए, है ना, क्योंकि वो एक अननोन पर्सन है। तो डिपेंड करता है कि आप किस तरीके का जोन क्रिएट करते हैं। तो जो inside के बंदे हैं उनकी डिटेल्स हमारे firewall के पास है और वो एक हायर लेवल की सिक्योरिटी पर काम कर रहे हैं। ओके, सो अब यहाँ पे आपको एग्जांपल तो ये समझ में आ गया होगा। एंड outside का जो traffic होता है ये एक तरीके का अननोन traffic है। ओके, ये हमारे network का अननोन traffic है और जो inside है ये हमारा नोन traffic है। इससे आप एग्जैक्टली समझ जाएंगे। अब यहाँ पर DMZ जो होता है ये एक मिड लेवल traffic है। तो क्योंकि ये एक वेब प्रॉक्सी सर्वर है या सॉरी एक वेब सर्वर है, तो इसको बाहर के भी यूजर एक्सेस कर लें और अंदर के भी यूजर एक्सेस कर लें, इसलिए मैंने इसका security level 50 कर रखा है। ओके, इसकी इसका जो traffic फ्लो होगा inside outside दोनों इक्वल होगा और इधर वल्नरेबिलिटी की ज़रूरत नहीं है, इधर सिक्योरिटी का वो नहीं है, क्योंकि firewall इसको क्या करेगा, सिक्योर तो रखेगा बट इसके traffic फ्लो को इक्वल लेवल पर मेंटेन करेगा। लेकिन अगर DMZ पब्लिक network नहीं है तो हम इसको भी चाहें तो inside और outside के sorry inside security level provide कर सकते हैं DMZ को अगर नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो। DMZ not compulsory for every network, जरूरी नहीं कि हर network के पास कोई वेब सर्वर या पब्लिक डोमेन इस्तेमाल किया जाता हो, तो inside outside की traffic तो मेंटेन करना ही करना पड़ेगा। ओके, तो ये हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट है। अब यहाँ पे एक पॉइंट मैंने लिखा हुआ है कि अगर outside से कोई भी traffic इन होता है, बाहर से कोई traffic इन होता है, तो इसको हमारे firewall के रूल, जो भी हमने firewall पे रूल या पॉलिसी सेट कर रखा है उससे मैच करना पड़ेगा और इसको परमिशन डिनाई कर दिया जाएगा, क्योंकि इंट्रूडर को अलाउ नहीं किया गया है। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे ये जो firewall है वो चेक करेगा और बोलेगा कि भाई कहाँ पे जा रहे हो, बोलेगा हम इस होस्ट से कम्युनिकेट करने जा रहे हैं, इधर का कोई होस्ट, तो बोलेगा नहीं हमारे पास ऐसा कोई रूल नहीं है, क्योंकि outside की traffic जीरो है और inside की traffic क्या है, हंड्रेड है। यहाँ पे हंड्रेड और यहाँ पे जीरो है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है traffic from a higher security level to lower security level is permitted. यहाँ पे अगर इस तरीके से कर देंगे तो हायर टू लोअर परमिटेड है but lower to higher permitted नहीं है, ओके, डिनाइड है। तो ये कहेगा कि नहीं नहीं ऐसा पॉलिसी नहीं है हमारे पास, आप अंदर अलाउड नहीं है, ओके। तो ये सारी चीजें होती है। बट अगर inside का network कोई भी traffic बाहर भेजता है और दोबारा से वो आउट मतलब कि outside से इन होता है तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि वो एक inside का ही है और इसके पास उसका डेटा है। वो कभी भी जब भी इन होगा, ये यूजर मान लिया कि किसी रिक्वेस्ट को किसी सर्वर से लिया, किसी मान लिया गूगल से कोई रिक्वेस्ट लिया, तो वो इंटरनेट से आएगा और यहाँ पे अगर वेरीफाई होगा तो ये कहेगा ठीक है तुम हमारे inside के network हो, तुमको अलाउ करते हैं, और ये एक्सेस कर सकता है, नो इशू, ओके। तो कॉन्सेप्ट कुछ inside, outside और डीमिलिटराइज्ड का इसी पर्पस से इस्तेमाल किया जाता है। सो आई थिंक आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। Do subscribe, like and share. And next हम लोग firewall के कुछ टाइप्स को पढ़ लेते हैं। यहाँ पे लाइक पैकेट फिल्टरिंग क्या होता है, network एप्लीकेशन इंस्पेक्शन क्या होता है, प्रॉक्सी बेस्ड firewall फिल्टरिंग क्या होता है, स्टेटफुल और स्टेटलेस इंस्पेक्शन क्या होता है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग समझेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.